Saas Bahu Ka Dhaba में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं आम का पन्ना। जी हाँ, गर्मियों के दिन है और ठंडा ठंडा आम का पन्ना हमें पीने के लिए बहुत अच्छा लगेगा, है ना? चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं कच्चे आम का पन्ना। चलते हैं रसोई में। आम का पन्ना बनाने के लिए हमने लिया है 200 ग्राम Kairi. इसे हम छील लेंगे और क्यूब्स में काट लेंगे। कुछ पुदीने के पत्ते लेंगे, मैंने लिए हैं 10 पुदीने के पत्ते। अब हम इन सबको उबाल लेंगे। ये देखिए, अब मैं इसे कुकर में उबालने वाली हूँ। आपका जो पुदीना है, जब हम पुदीने को गीला करते हैं तो वो थोड़ा काला होने लग जाता है, तो उसमें कोई चिंता की बात नहीं है, वो आपका पुदीना अच्छा ही है। मैंने इसे उबाल लिया है। अब हम इसे मिक्सर में पीस लेंगे।
ये देखिए, मैंने अब इसे एक मिक्सी के बोल में निकाल लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी डेढ़ टीस्पून Jeera Powder, डेढ़ टीस्पून मैं डालूंगी Kala Namak, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। इसमें मैं डाल रही हूँ आधा Cup Cheeni और इसमें डालेंगे थोड़े से पुदीना के पत्ते, थोड़े पुदीना के पत्ते इसमें डालेंगे। और अब इसे हम एक बार मिक्सी में घुमा लेंगे। इसे मैंने मिक्सी में घुमा लिया है। अब इसे हम छान लेंगे। इसे अब हमने छान लिया है। अब इसे हम रख देंगे फ्रिज में ठंडा होने के लिए। इसे मैंने अब फ्रिज में से निकाल लिया है, ये ठंडा हो गया है। इसे अब मैं ग्लासेस में सर्व करूंगी।
ये देखिए, हमारा आम का पन्ना बिल्कुल तैयार है। खट्टा meetha namkeen. गर्मियों में इसे पीने का मज़ा ही कुछ और है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें बताइए कि आपको ये कैसे लगा। हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ जल्दी। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।